Morning everyone. Today we will do chapter 28 in English grammar. Chapter name is The Little Kite. This is a story. First we read this story then solve all exercise of this chapter. This is a unseen passage. कोई भी अगर इस तरह का पैसेज होता है पहले हम उससे पढ़ते हैं उसके बाद जो क्वेश्चंस या जितनी भी एक्सरसाइज होती है वो इसी चैप्टर में से ढूंढ के हमें सॉल्व करनी होती है। Now start. There was a boy named Ted. एक लड़का था जिसका नाम क्या था? टेड था। He had a little kite. उसके पास एक छोटी पतंग थी। Ted liked to fly his kite every day. Ted को प्रत्येक दिन अपनी पतंग को उड़ाना बहुत अच्छा लगता था। But the kite was afraid to fly too height. लेकिन जो पतंग थी उसे बहुत ऊँचे उड़ने पर डर लगता था या भय लगता था। One day Ted flew the kite. एक दिन क्या था, टेड ने अपनी पतंग को उड़ाया and it went up into a tree. फिर ये क्या था, ये पेड़ में चली गई। It did not come down. और ये वापस नहीं आई, अर्थात ये जो पतंग थी वो पेड़ में ही फंस गई। Ted pulled the string again and again. जो टेड था उसने स्ट्रिंग मीन्स धागा, जो पतंग का धागा था उसे बार बार खींचा। The string broke, जिसकी वजह से क्या था, वो धागा टूट गया। टेड वाज वेरी सैड. और जो टेड था अब वह बहुत दुखी था। He left the kite in the tree. उसने क्या किया, उस पतंग को वहीं पेड़ पर ही अटका छोड़ दिया और वापस घर आ गया। He kept thinking about his lovely kite. और वह क्या अपनी पतंग, प्यारी सी पतंग के बारे में सोचता रहा। The little kite hide among the leaves. जो छोटी पतंग थी वहाँ कहाँ छिपी हुई थी, पत्तियों के बीच में। At the night the wind began to blow gently. अब रात हुई तो रात में क्या था, हवा धीरे धीरे बहने लगी या चलने लगी। It whispered why are you hiding among the leaves. ये जो हवा थी वह धीरे से फुसफुसाई। क्या कि किससे फुसफुसाई थी, पतंग से। उसने कहा तुम इस पत्तियों के बीच में क्यों छुपी हो। The kite replied I am afraid to fly too high. जो पतंग थी उसने उत्तर दिया मैं बहुत ऊँचे उड़ने पर मुझे बहुत डर लगता है।
The wind said when we do something for the first time. जो पतंग थी, जो हवा थी, उसने कहा जब भी हम कुछ पहली बार करते हैं तो हमें क्या भय लगता है। But the fear goes away, लेकिन जब धीरे धीरे से कई बार करते हैं फिर धीरे धीरे हमारा जो डर होता है वह समाप्त हो जाता है, चला जाता है। Have no fear, और कोई भी डर नहीं रहता। The kite was very happy to hear the wind's words. जो पतंग थी उसने हवा के जो शब्द सुने थे उनसे वह बहुत ही ज़्यादा खुश हो गई। The next morning it floated down. अगली सुबह क्या थी, ये तैरने लगी। Ted was waiting under the tree, और जो टेड था वह वही पेड़ के नीचे इंतज़ार कर रहा था। He picked the kite, और उसने उस पतंग को उठा लिया। जब वह पतंग पेड़ से नीचे निकल गिर गई, वहाँ से नीचे आ गई, तो ये क्या था, उस टेड ने उस पतंग को उठा लिया। He tied a new string to it, और उसने एक नया धागा इसमें बांधा। And began to fly it, और इसे उड़ाना प्रारंभ कर दिया। The kite flew high up in the sky, और जो पतंग थी वह बहुत ऊंचे आकाश में उड़ी। The little kite was very happy, और जो काइट थी अब वह बहुत ही खुश थी। टेड वाज हैप्पी टू, और जो टेड था वो भी अब खुश था। Now we solve the all exercise. First write T if the statement is true and F it is false. आपको अगर जो सेंटेंस हैं ये दिए हुए हैं, अगर आपको लगता है ये ट्रू है तो ट्रू है तो उसकी जगह ट्रू की जगह टी लिखना है, अगर फॉल्स गलत है तो एफ लिखना। फर्स्ट है Ted had a lovely kite. Yes, Ted के पास एक प्यारी पतंग थी, इसमें टी लिखेंगे। Next, Ted's kite got stuck in a tree. जो टेड था उसकी जो पतंग थी वो पेड़ में फंस गई थी। यस, इसमें भी टू टी बनाएंगे। और नेक्स्ट हमारा है Ted climbed the tree to get his kite back. जो टेड था वह अपनी पतंग को वापस लेने के लिए पेड़ पर चढ़ा, नहीं वह पेड़ पे नहीं चढ़ा था, फॉल्स आएगा। The kite wanted to fly high, नहीं वह ऊंचे नहीं उड़ना चाहती क्योंकि उसे डर लगता है, इसमें भी एफ आएगा। Last, the wind spoke to the kite. जो विंड थी, हवा थी, वह पतंग से उसने कुछ कहा, हाँ इसमें ट्रू आएगा।
नेक्स्ट आंसर द क्वेश्चंस. इसमें जो क्वेश्चन दिए उनके आपके लिए आंसर बताने हैं। पहला क्वेश्चन हमारा है why was the kite hiding. जो पतंग थी वह क्यों छुप गई? इसका आंसर है because it was afraid to fly too high, क्योंकि यह पतंग क्या थी, उसे बहुत ऊंचे उड़ने पर डर लगता था। नेक्स्ट है what did the wind say to the kite. जो हवा थी उसने पतंग से क्या कहा? Answer why are you hiding among the leaves. जो पतंग थी उसने पतंग से, जो हवा थी पतंग से उसने कहा कि तुम पत्तियों के बीच में क्यों छिपी हुई हो। Third, who picked the kite up when it floated down. जब ये पतंग नीचे गिरी थी तो फिर किसने उठाई थी? इसका आंसर आएगा Ted picked the kite up when it floated down. Question number four, why was Ted happy in the end. जो टेड था वो लास्ट में खुश क्यों था? Ted was happy in the end because the kite flew high up in the sky. क्योंकि जो पतंग थी वो आकाश में बहुत ही ऊंचे उड़ी थी। Exercise C, match the words from the story with their meanings. ये जो कुछ वर्ड्स हैं इसके मीनिंग दिए दिए हुए हैं स्टोरी में, आपको उन्हीं से इसके मीनिंग्स बताने हैं। स्ट्रिंग, स्ट्रिंग मीन्स धागा होता है और इसका किस में आएगा? एफ। थ्रेड मीन्स भी धागा होता है, तो आप इसे जिगजैग नहीं करेंगे, जिस तरह से पॉइंट लिखे हुए हैं उस तरह से थ्रेड के आगे नंबर वन लिखेंगे। एफ्रेड मीन्स डरना, स्केर्ड मीन्स भी डरना। नंबर टू, फ्लोटेड मीन्स तैरना, तो move moved in the air, third A में। नेक्स्ट हमारा फोर है विस्पर्ड। विस्पर्ड मीन्स होता है फुसफुसाना, तो वी स्पोक सॉफ्टली, वी में फोर लिखेंगे। फाइव लवली, लवली का सी ब्यूटीफुल के आगे फाइव लिखेंगे। जेंटली सिक्स, जेंटली का है नॉट स्ट्रांगली, यहाँ पर ई के आगे सिक्स लिखेंगे। Exercise D, pick out two describing words from the story which have been used for the kite. आपको कोई भी दो डिस्क्राइबिंग वर्ड्स लिखने हैं जो इस स्टोरी में पतंग के बारे में कहे गए हैं। डिस्क्राइबिंग वर्ड क्या होते हैं? The words Tell the quality of the noun या प्रोनाउन। ऐसे वर्ड जो नाउन या प्रोनाउन की क्वालिटी बताते हैं क्या कहलाते हैं? हमारे डिस्क्राइबिंग वर्ड्स कहलाते हैं। और इसमें कौन कौन क्वालिटी बता रहा है? नंबर एक लिटिल, काइट कैसी थी? लिटिल थी। और कैसी थी? लवली। ये दोनों हमारे डिस्क्राइबिंग वर्ड्स हैं। Exercise E, put an apostrophe in the right place. आपको एपोस्ट्रॉफी जो सही प्लेस है उसका वहाँ पर लगानी। एपोस्ट्रॉफी फर्स्ट सेंटेंस है हमारा Ted's kite was pretty. Apostrophe क्या होता है? ये एक जो नाउन होता है वो दूसरे नाउन पर उसका अधिकार बताता है। तो इसी तरह से Ted's kite was very pretty, तो यहाँ पर किस पे आएगा? टेड्स। किसकी पतंग थी? टेड्स की। तो टेड और एस के बीच में अपोस्ट्रॉफी का यूज़ करेंगे। Second, the kite's fear made it stay in the tree. तो इसमें किसको भय था? काइट्स को। द काइट्स फेयर, तो काइट के बीच में एस लिखा है, वहीं पर हम इसे अपोस्ट्रॉफी का यूज़ करेंगे। Next, the kite, the kite listened to the wind's words. तो यहाँ पर किसके शब्द सुने थे? विंड्स। तो यहाँ पर एस और विंड के बीच में अपोस्ट्रॉफी का यूज़ करेंगे। Last, the kite's string broke. तो किसका धागा टूटा था? काइट्स का। तो काइट और एस के बीच में हम अपोस्ट्रॉफी लगाएंगे। Thank you.